इस वीडियो को सुरू करने से पहले मैं एक बर पहले बोल दूँ कि सब कुछ सम्भाल लिया जाएगा आपको चिंता करने की कोई ज़रुत नहीं है सब कुछ अपलोड होगा देरे देरे थोड़ा साथ 10 दिन 15 दिन जो है वो टाइम लें थोड़ा पीछे चलेगा वो आपको बुक में नहीं मिलेगा तो आपको यह जो है चाप्टर कहीं और से रिफर करने की ज़रुत नहीं है तो चलेगे बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है इसको जल्दी से फिनिश करते हैं शुरू करते हैं कि यह जो प्रॉजेक्ट एलिफेंट है सबसे पहले तो यह जान लिजिए कि इंडिया में 2010 में इंडिया की जो एन्वार्मेंट मिनिस्ट्री है उसने यह डिकलेर कर दिया देखि प्रॉजेक्ट एलिफेंट एक सेंटरली स्पांसर्ड स्कीम है सेंटरली स्पांसर् grande entrepreneur क्या होते है जिसमें जो Central Government है, वो guideline देती है और जो implementation होता है, वो State Government का होता है funding जो होती है, वो divided होती है Central Government जो है थोड़ी funding ज़्यादा देता है और State Government भी जो contribute करता है और Central Sector scheme काउन सी होती है? तो यह प्रोजेक्ट elephant है, किस अच्छा पहले, किस state में देगी, सब में नहीं देगी, जहां पे जो elephant ज्यादा है, elephant की population ज्यादा है, उन states में यह मदद करेगी, देखिए इंडिया के जो है, total जो states है, only 17 में, elephant जो है, wild state में है, बाकी में कहीं है, भी तो captive state में है, domesticated है, लेकि जो है, प्रोजेक्ट elephant चल रहा है, साथ साथ इसके अलावाब 5 elephant rescue centres भी है, जो rescue centres है, हर्याना, भिहार, तंपिलनाडू में, लेकिन मैं अलग सी चीज बता रहो, कि 5 elephant rescue centres तो हर्याना भीहर तमिलनाडू करनाटका और केरला में हैं याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है बशरते कि आप उससे स्टेट से बिलॉंग नहीं करते हो तो यह जो है प्रोजेक्ट इसका अब्जेक्टिव क्या है एम भी है बहुत लंबा चोड़ा एम रखने की याद को कॉर्रिडोर क्या होता है एक यहाँ पर हैबिट है एक यहाँ पर हैबिट इसको कॉर्रिडोर बोलते हैं जैसे हमारा UPSC प दूसरा आपको पता पिtable से आःपने करों मैन एनिमल कंफ्लिक्ट होदा तो कि इहुमनने आइलिगल глуб transact जो है human elephant conflict जो है उसको address करना उसके issues को कि क्यों हो रहा और कैसे रोकना है तीसरा जो objective है कि जो कुछ जगह पर domesticated elephants है आप खुद देखलो ना temples वगरा में south में कई जगह होते हैं तो domesticated जो animal है उनको भी include किया है यह तो wild वाले के लिए होगा दो objective लास्ट objective जो है welfare of the domesticated elephant है present data यह है एकदम recent किसी बुक में नहीं मिलेगा project elephant जो है उसमें जो है total 13 elephant reserves बनाएगे है 32 sorry 13 नहीं 32 elephant reserves बनाएगे है यह latest data है next question यह उठता है कि census के बारे में क्या elephant का census कैसे करता है आपको मैंने tiger का बता है था ना हर four year पर होता है 17 वाला जो है वो latest है उसके जो data है मैं last में आपको आगे पढ़ाऊंगा लेकिन यहाँ देख लीजिए सबसे ज्यादा elephant कहाँ पर है एक technique होती है direct counting method उसमें जो sighting होती है कि elephant को हमने देखा उसके इसाब से जो villages वगर है वो बताते हैं कि हमने sight किया elephant को इसमें बहुत error आता है दूसरा यह है indirect counting method उसमें क्या करते है जो elephant का डंग होता है जैसे गोबर होता गाय का उसी तरह elephant का भी डंग होता है उसमें जो है उसकी analysis करते हैं और उसको study करके पता करते हैं कि elephant की population कितनी है हर elephant के डंग की property अलग होगी तो उसी को chemical को analyze करते हैं दो तरीके है अब यह जो project elephant है उसमें बस यही चीज़ें नहीं होती कि conservation करना है conservation के लिए उनके कई research और consultancy और training projects भी चलते हैं research भी चलता है यह सारे research जो है मैंने संकर से उठायों यह past के हैं तो बहुत important तो नहीं लेकिन बता दू कि पहले हिनोंने कभी एक research किया था कटक का है Central Rice Research Institute उसके साथ जो है project elephant development ने research किया और वहां पर एक ऐसी राइस की variety developed की जो की elephant जो है उसको खाये गा ही नहीं अगर elephant वो राइस की variety खाने नहीं आएगा जो आपकी agriculture में नहीं आएगा तो man animal conflict बच जाएगा नहीं होगा ठीक है दूसरा ऐसे storage bin भी बनवाए food grain के जो की elephant है उसको मतलब रिपेल हो elephant को है न मतलब एक अनाज का दाना बना है जिसमें जो rice वगर रखी है ऐसे food grain का basket बना है storage bin बनाया है उस पे ऐसा chemical लगाया है कि elephant जो है उससे रिपेल हो जा रहा है खाने उसको आई नहीं रहा तो ऐसे से research कराती है इसके लावा Assam Agricultural University जो है उसके दो project थे एक तो elephant है उसकी anatomical studies anatomical मतलब elephant को काट काट के उसके पूरी body को समझना anatomical है Tommy मतलब काटना होता है फिर एक हमारे country में wildlife institute of India है यह trust है मैं आगे पढ़ाओंगा don't worry मैंने आपको अच्छा wild life institute of India तो मैंने आपको अरड़ी पढ़ा दिया था देहरा दुन वाला पिछले वाले lecture में हाँ तो wild life institute of India हो चुका है wild life institute of India जो है उसने यह study की थी कि यह अपना जो राजा जी नैशनल पार के उत्राखंड में वहां से जब गुजर को relocate किया तो उसका इंपक्ट elephant की population पे क्या पड़ा नहीं पड़ा यह study भी जो है project elephant के अंदर की गई थी फिर जो अपना Kolkata का Indian Statistical Institute है उसने यह चोटे लेवल की एक study की थी consultancy की थी उसमें उन्होंने वेस्ट बंगाल के forest department को help किया था कि आप sample based enumeration वही डंग वाला जो है enumeration enumeration मतलब counting कैसे कर सकते हो elephant की यह 2007 वाले जो census हुआ था उसमें किया गया था यह भी project elephant के अंदर किया गया था साथी साथ project elephant जो है जो जानवरों के लिए जो veterinary doctor होते हैं उनके लिए training अगरा देना और domesticated और wild दूनों को कैसे treat करें यह सब भी सिखाता है तो चली थोड़ा अपने elephant के बार में पढ़ लेते हैं elephant reserve के अंदर ही पढ़ लेते हैं आपका जो elephant है इंडियन elephant उसका scientific नाम आपको याद रखना elephant maximus होता है elephant maximus होता है और यह कहा होता है आपके इंडिया के western घाट का जो central और southern area वहां पे होता है तो यहां पे area में है दो हो गया फिर आपके northern area में देखी northern इंडिया में कहां पे होगा आप खुद सोच लेजी उत्तरा खंड का area है ना यह हो गया और फिर लास्ट में Southern Peninsula में भी Southern Peninsula मतला महराष्टा बगर वाला area में भी थोड़ा ठीक है स्टेटस क्या है आपको आप जो है मैं कोई भी आनिमल पढ़ाऊंगा आपको तो उसकी दो स्टेटस पढ़ाऊंगा एक तो मैं पढ़ाऊंगा को वाइल डाइप प्रोटेक्शन एक मैंने आपको डिटे पर 2 को छोड़के बाकी को आप शिप्ट कर सकते हो इसलिए जो रेसस मंग की है वो स्केडूल 2 में तो है लेकिन फाल 2 में नहीं है इसलिए उसको शिप्ट करके वर्मेंण डिकलेर किया गया था इनियुवे धुर्ष्ट को देखेंगे यह भी डिटिल में पढ़ा दिया त बीच की जो connecting जो एरिया है चाहे दो फॉरेस्टेट ओ नौट फॉरेस्टेट उससे कोई मतलब नहीं है अस्ट्रेच और नेरो स्ट्रिप फॉरेस्टेट और अधर वाइज इवन नौट फॉरेस्टेट लैंड यहां पर मिलेंगे तब तो पॉपलेशन बढ़ेगी उससे जो है वो जो मुवमेंट होती है उससे एनिमल के सर्वाइवल में और बर्थ रेट में जो पॉजिटिविटी आती है लेटेस्ट डेटा है आपको फिर से शंकर में या पर गलत मिलेगा प्लीज मत पढ़ना अभी अब यह पढ़ते हैं कि प्रॉब्लम कहां पर आई है तो प्रॉब्लम जो है एलेफेंट कोरीडोर के फ्रेगमेंटेशन की जो प्रॉब्लम है आपके नौर्धरन वेस्ट बंगाल में नौर्धरन वेस्ट बंगाल में मतलब क्या जो उपर जो सिलीगूरी कोरीडोर की बात कर रहो है यहां पे जो है एलेफेंट कोरीडोर बहुत जादा फ्रेगमेंटेड है उसके बाद जो है नौर्थ वेस्टरन इंडिया में और सें और फॉरेस्ट में तो प्रोटेक्टेड एरिया और फॉरेस्ट में है तो फ्राग्मेंटेशन नहीं हो रहा लेकिन नाशनल एवरेज क्या है देखिए नाशनल एवरेज यह है कि कि वो इलेवेंट रहेगा तो बहुत कुछ रहेगा जैसे एलेफेंट रहेगा तो ताईगर उसको खाएगा एकर विल्वनेरिबेल कंडिशन में अगर elephant reserve vulnerable condition में है तो थोड़ा सा तो मदद मिल जाता elephant corridor से 40% आपके elephant reserve जो है vulnerable condition में है क्योंकि वो जो है mostly protected park में ही नहीं sanctuary में ही नहीं फिर जो migration अगर भी बंद कर दोगे और तो और problem हो जाएगी दूसरी बात जो elephant corridor के एक और problem है उसका कोई specific legal protection नहीं है हाला कि अभी जो है government ने यह बोला central government के कि central government ने state को कि आप elephant corridor को declare करिए तो आप एक काम करिए environment protection act के अंदर गड़ डिक्लेर करिए या wildlife protection act के अंदर गड़ जो है उसको declare करिए notify करिए ताकि थोड़ा उसको legal protection मिलेगा otherwise elephant corridor को कोई legal protection नहीं होता यह सबसे बड़ी problem है next यह थी चीज है कि जो forest है उसको कई जो है farmland में convert कर दिया गया है unchecked tourism हो रहा है तो animal का तो पात तो पूरा ब्लाक हो गया animal man conflict होने लगा यह देखिए increased animal elephant human conflict next यह कि आप जो है government तो पैसे कमाना चारी है eco tourism करवार यह लेकिन वो unchecked है unregulated pollute करते हैं लोग habitat destroy करते हैं तो animal का जो home range है खास करके elephant का वो तो पूरा destroy हो जाता है तो यहीं पर जो है आपको एक recent 2018 के 17 की news है वो पढ़ लेनी चाहिए एक Asian elephant alliance बना है इसमें 5 NGO है देखिए government नहीं है 5 NGO है उन्होंने मिलके कसम खाई कि जो इंडिया में 101 जो existing corridor है उन में से 96 को तो कम से कम secure करीं देंगे almost 12 states में तो 5 NGO जो Asian elephant alliance के भले जो मानुस है अच्छे NGO कौन है देखिए कौन है एक तो है elephant family डिटेल जाने की ज़रूत नहीं है एक है international fund for animal welfare दो हो गए एक है IUCN नीदर लैंड नीदर लैंड का IUCN तीन हो गए जो next है वो world land trust है चार हो गए अब आपको confusion हों का पांचमा को है पांचमा इंडिया का एक NGO है wild light trust of India ये पांचों मिलके जो है Asian elephant alliance कर रहे है कि 96 corridor को protect कर देंगे out of 101 वो जो मैंने आपको बताया था कि legal backing देने के लिए क्या करना है तो देखे No.22 2018 की news है कि एक steering committee बनीती project elephant पे 15th steering committee उन्होंने बोला state government को कि आप जब elephant corridor को next time notify करो तो कोशिस करो कि वो eco sensitive zone की तरह notify करो eco sensitive zone क्या होता है eco sensitive zone आपके protected area के around थोड़ा sensitive area होता है और उसको Environment Protection Act 1986 के अंतरगर declare करते हैं या फिर आप उसको community reserve बना दो या conservation reserve बना दो अगर community reserve बनाएंगे और conservation reserve बनाएंगे तो कौन से एक्ट से बनेगा wildlife protection act से बनेगा यह मैंने आपको अल्रेडी पढ़ा दिया है कि अंदर ही community reserve conservation reserve होते हैं तो थोड़ी लीगल बैकिंग मिल जाएगी पांच जो इंजियों उसमें से एक तो छाव हो था wildlife trust of इंडिया तो इसके बारे में पढ़ना जरूरी है देखिए wildlife trust of इंडिया का यह logo है आप इसको बनाएगा था 98 में हैं रही है नौडवयज्या को बचाने के लिए प्रोटेकशन के लिए काम करता है इन्होंने पास्ट में जो है critically endangered species को बचाने में बहुत मदद की है translocation की है species की human animal conflict को जो है reduce किया है rescue और rehabilitation में काम किया animal के elephant हो project या फिर tiger project हो या फिर project snow leopard हो leopard का project हो one horn rhino का हो सब में जो है इन्होंने काम किया beer वाले में भी काम किया देखिए इसको जो है income tax act के अंदर गत 1961 के अंदर का देख as a charity organization register किया गया है charity तो है ही अब यह next topic है गज यात्रा देखिए गज यात्रा जो आया था वो 2017 में आये था यह campaign है आपके पूरे nationwide पूरे country में campaign करना था कि elephant को protect करना है और इसको launch किया था world elephant day पर आपको याद रखना है कि world elephant day जो है 12th of august को आता है 2017 में गज यात्रा लांच की गई थी और इसको जो है बारत के 12 जो है elephant range के states में चलाए गया था यह 15 months का campaign था तो long time हो गया 17 से 18 के लास्ट सक चला in fact 19 में थोड़ा सा चला और इसको जो lead कर रहा था वो wildlife trust of India lead कर रहा था जो मैंने आपको पिछले slide में यहां पर पढ़ाया था campaign का जो aim है कि आपको जो है awareness करना है लोगों को और particularly elephant corridor के बारे में कि उसको जो आप आपका elephant corridor उसके लिए थ्रेट करें देखिए थ्रेट नॉर्मल है उसका habitat loss क्यों हो रहा है क्योंकि आप जो है नए घर बना रहे हो तो क्या कर रहा हो रोड रेलवे बना रहे हो और फिर कई जगा पर आप क्या कर रहे हो कि fencing लगा रहे हो elephant से बचने के लिए और वो जो solar से energized होती है और उसमें electricity चलती है और कई सारे जो आपको मिलेंगे elephant तो तो electric wiring में ही मर जा रहे लगके next mining बहुत बड़ा problem है coal mining iron mining जहां पे होती हो particularly आप देखेंगे उस एरिया में चाहे हो उडिशा हो या जारकंड हो उस एरिया में आप देखेंगे कि elephant की भी population है तो यह single biggest threat जो है न यह coal और iron mining ही है जो की elephant corridor को खराब कर रहा है देखिए उडिशा जारकंड और चतिसगर में बहुत problem है next poaching की भी problem है आपको पता ही है कि जो male elephant होता उसके tuskers होते है तो उससे ivory बनती है elephant ivory तो male का तो एकदम मतलब बहुत population कम कर दिया गया है मतलब almost आपके country में 27,000 elephant है उसमें माना जाता है कि 1500 के आसपास ही जो है tuskers है या male है यह condition है next देखिए elephant को जो है extensive बहुत grazing ground होता ही नहीं नहीं होता तो बाहर खेतों में जाते हूं आपके rice खाने के लिए और वहां से food लेते हैं तो जो human animal conflict होता है elephant animal conflict हो जाता हूं आप तो solutions भी तो बताने होंगे आपको आपके means में तो देखिए solution यह है कि जो आप corridor को है आप जो protected area के आसपास यह protected area में ही बना या फिर आप उसको statutory backing दे दो इससे क्या हो जो है जैसे हमालो आप ecologically sensitive area बनाओगे आप ही मैं आपको बताए है Ecologically sensitive area क्या होता है protected area के थोड़ा आसपास में बनाए जाता है और इसको बनाते है Environment Protection Act 1986 के थ्रूप तो उनसे उनका conservation जो है ठीक से होगा दूसरी बात कि जो है आपको local community को तो बिल्कुल इन्वाल करना पड़ेगा elephant corridor के preservation में और अगर कोई local community लग रहा है कि आपको elephant corridor के उपर ही बैठने वाली है तो आप उनको जो है relocate करने का भी try करो और उनके लिए भी तो safety इन से ओर होगी ना उन population के लिए देखिए जो next topic है बहुत important है यादे मैंने आपको sites पढ़ा है तो बोला था कि sites ही जो है South Asia में माइक program चलाती है वही हमें पढ़ना भी यहाँ पे monitoring of illegal killing of elephants माइक monitoring of illegal killing of elephants program जो है यह जो sites है इसका conference of party हुआ था उससे एक resolution आया था और वहाँ पे उन्होंने यह बोला था कि South Asia मे जो है particularly जो Asian elephant है उसके protection के लिए 2003 में इनकी यह meeting होई थी और 2004 से जो program launch हुआ था उसी को बहुत है Mike program देखिए करना क्या था जो इसके participating जो आपके जो South Asia की जो countries है उनको जो है elephant range state बोल रहे है state मतलब आपका state नहीं यह nation की बात हो रही है वहाँ पे उनको क्या देना था उनको एसे information provide करनी थी ताकि वो जो elephant का है management और उनके जो decision होंगे वो सही decision ले और उनकी जो institutional capacity बड़े national capacity बड़े और वो जो है long term management कर पाए elephant की population का viable population जो है elephant की protector रहे है तो वही उसी के हिसाब से उसका main objective भी था क्या करना है measure to measure level and trends in the illegal hunting of elephants नाम में ही है illegal killing of elephants की monitoring करनी है तो illegal hunting जो हो पड़ेगा to determine changes in these trends over time change क्या हो रहा है population घट रही है कि बड़ रही है elephant का बड़ा प्रॉब्लम है elephant की population नहीं घट रही elephant का habitat हो रहा है टाइगर की population आ गए ती एकदम extension होने लगा था वो नहीं हो रहा है 27,000 है stable बने हुए बट जो कॉरिडोर है जो habitat है इतना ट्रेंड हो रहा है उनके hunting में जो change आ रहा है उसके trend में तो उसको समझनी की बात है कि क्यों हो रहा है यह और साथी साथ assessment करनी है observed results की और जो decision making है उसको जो enforce करना है यही काम जो है conference of the party जो था sites का उसने बताया था और वहीं से माइक प्रोग्राम निकल कर आया था माइक प्रोग्राम में जो है इसके लिए आप चुकि डेटा के ज़रत होगी तो डेटा जो आती है वो monthly data collect की जाती है सारे साइट से all sites और monthly basis सोच रहा हो monthly basis पर collect कर रहे हैं इतना जो उनका है intensive और सबस्क्रीजनल उफिसमें शब्मेट किया जाता है और जाश्त में आपको डेटा चन्ज गरूरagn की मुद्ध करता है उसके सबस प्रोग्राम को Джू माइकि आया प्रोग्राम 画ी है 2004 में और एक बात कि प्राजिक्ट एलिफेंट जो है सारे टाइगर में झुने गेंगा है एलिफेंट रिजर्द आपके कंट्री में से टेन चुने गए एलिफेंट रिजर्द जिनको माइक प्रोग्राम के अंदर डाला गया है तो ऐसे याद रखने की जो तो नहीं है लेकिन उत्रांचल में श्रिवालेक वेस्ट बंगाल में जो इस्टन दुवार्स हैं दुवार ह और फिर अबनाचल प्रदेश में देव माली और के रिला में वाया नेड़ है सबको पता है करनाटका में मैसूर है सबको पता और तमिल नाडू में नीलगिरी है सबको पता यह 10 लोकेशन माईक साइट में आती है साउथ इसिया में उसमें टेन लोकेशन नेक्स्ट ट्रस्ट ऑप इंडिया के साथ मिनिस्ट्री ने आपके लॉंच किया था हाथी मेरे साथी एम जो वही है कि आपको कंजर्विशन करना है आपके जो है नैशनल हेरेटेज एनिवल मतलब टाइगर का लेकिन जो आया था वो बहुत इंपॉर्टेंट यह कैम्पेन को लॉंच कि पॉब्लिक ऑप कॉंगो इंडोनेशिया केन्या स्री लंका तंजानिया थाइलेंड आपको देखें आप समझ में आ जाना चाहिए कि आप एफ्रिकन केन्या तो एफ्रिकन जो है एलिफेंट वो भी इंक्लूडेड है और ऐसे एट कंट्री जिन्हों ने मिलके जो है एलिफ मतलब साथ में रहना जुनना की मतलब दूनों इस दुसरे को हट ना करो और एक कॉंपेणियन शिप भी होती है कि एलिफेंट रहेगा तो कियस्टोन स्पेसिज एफ और जो है लोग रहेंगे तो एक चीज डेवलप करने की बात की गई इसका जो कैमपेंड का मैसकट था उ यूथ निकाल के स्कूल बगर में चलते थे पॉलिसी मेकर्स भी हैं बाकी भी कई लोग हैं इसका थीम क्या था है कि गजा गजा मतलब इलिफेंट उसको साथ में किसके लाना है प्रजा प्रजा मतलब लोग तो गजा और प्रजा के बीच में जो है तालमेल बनाके रखना इसी का ये theme था हाथी मेरा साथी, नाम में ही है हाथी मेरा साथी, इतने पेनी रुखेंगे जो आपका protection और law enforcement की agencies है, उनकी capacity भी build करनी होगी, वो भी है, ground level पे तभी तो protection होगा, और जो है, policy भी advocate करनी पड़ेगी, वकालित करनी पड़ेगी, जो की patchy derm, patchy derm मतलब क्या होता है patches होते हैं न, elephant के, लटके लटका सर शरीर होता है, derm मतलब skin होती है, तो patches derm के elephant के protection के लिए, policies का advocacy भी करेंगे, हाथी मेरा साथी में, वही देखिए है, take gaja the elephant to the praja, to the people, यही है, elephant, और यह जो आया था, आया था recommendation से elephant task force के, तो elephant task force अगर कोई पूजे तो कहा होता है, देखिए Environment Ministry के अंदर होता है, elephant task force, मैंने आपको पहली बतायता है कि tiger जो है, उसकी बात करने तो extension phase कर रहा है, लेकिन जो elephant है, वो attrition phase कर रहा है, समझ रहो, बट रहा है, वो corridor खराब होने, attrition phase कर रहा है, यहां से वहाँ, तो जब reproduction नहीं होगी, तो वो तो ऐसी ही खतम हो जाएगा, ऐसा नहीं कि elephant के number बहुत drastically decrease हो गया है, 27,000 के रहा है, लेकिन जो है, उनका habitat, उनका corridor, उनका conservation में problem चल रहा है, सबसे बड़ी problem यह है, कि Asian elephant में आप degradation देखोगे, तो उनके ivory product और poaching के लिए, मतलब ivory product के लिए उनके poaching बहुत हो रही है, जो इंडिया में जो आपके इतने सार elephant है, उसमें माना जाता है कि 25,000 elephant है, अभी तो 27,000 हो गया, उसमें से tuskers जो है, male elephant है, only 1200 बच्चे होगे है, imagine करो, battery, और एक बात कि जो world के Asian elephant के population है, उसमें इंडिया का 50% इंडिया में है, आपको जानकारी के लिए बता दू कि जो African elephant होते हैं, उनका size काफी बढ़ा होता है, Asian elephant है, African elephant का जो कान होते हैं, वो खड़े होते हैं, elephant जो हमारी country के उनके कान जो होते हैं, लटके होते हैं, size भी छोटा होता है, ये फर्क है, तो वही जो elephant 8 ministerial meeting जो 2011 उसके बारे में पढ़ लेजिए, कि जो elephant 8 की ministerial meeting होई थी, उसमें तीन regions represented थे, मैंने आपको बता है न, आफ African forest elephant, इसमें बस government नहीं थी, policy makers थे, conservationist थे, historian जो भी थे, art and culture expert भी थे, क्योंकि elephant का art and culture से भी बहुत बड़ा relation है, राजा लोगों की चीज है न, और मंदिरों वगरे में भी कई बार यूज होता है, elephant, ये सारे लोग इसमें जो है, आयते उन्होंने discussion किया था, और उन्होंने वहाँ से तीन basic theme निकाले थे, एक तो science and conservation लेके चलना है साथ, management और conservation साथ लेके चलना है, और cultural और ethical perspective भी conservation के साथ जोड़ना है, E8 countries ने जो है, necessary step तो लेने की बात की ही elephant के conservation के लिए, साथे साथ उन्होंने बुले कि common agenda लेके चलने की, जो long term welfare और elephant का और जो survival हो, वो ensure करे in range countries मतलब E8 range country में, E8 range country तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, तो फिर से बताने की कोई जरूत नहीं है, वही जो E8 की meeting होई थी, वहाँ पे उन्होंने एक global goal बनाया, meeting के बाद और बोला कि सब हाथ मिलके elephant 50-50 forum चलाते है, elephant 50-50 का मतलब क्या है, देखिए इसमें shared vision of 50 estates, 50 countries जो थी 2011 में, तो वही है यहाँ पे E-50-50 forum, E8 countries decided to hold the first international congress of E-50-50 forum कब गो लेंगे, वो भी New Delhi में करने का, उन्होंने ने डिसाइड किया, 2011 में डिसाइड किया था, और 2013 में जो है, E-50-50 forum जो है, New Delhi में कराया गया, और एक common global goal बनाया गया, कि conservation, management और welfare करे elephant का 50 साल तक 50 countries मिलके है, इमेज अची नहीं है, लेकिन मैं आपको जो पढ़के बता दे रहा हूँ, यह 2017 का जो census हुआ है, वहाँ से डेटा मैंने निकाला हुआ है, तो उसके इसाब से जो elephant के region बताए गया है, यह वाला जो region आप देख रहा हूँ, इसमें क्या है, आप देख लो कुछ से उत्तरा उत्रा खंड है, और देखो क्या है, यूपी है, याद रखना है हिमाचल प्रदेश नहीं है, ठीक है, उत्रा खंड है और यूपी है, यह जो है, पार्टिक्लर एरिया, इसको बोलते है, नौर्दरन रीजन elephant के लिए, अब यह पूरा जो नौर्थ इस्ट है, वेस्ट एरिया elephant के लिए, और यह जो लास्ट में साउथ का एरिया, उसमें देखे महारास्ट्रा है, तेलंगाना है, आंद्रप्रदेश है, यह करनाटका है, यह तमिलनाडू और केरला है, यह जो है, आपके चार रीजन है elephant के लिए, तो लास्ट में मैं आपको बोला था कि elephant census 2017 भी साथ दिया था, आपको जो है, उनके बारे में detail पढ़ने की कोई जूरत नहीं है, Asian Nature Conservation Foundation था, और वो जो Asian Nature Conservation Foundation है, और जो मिनिश्यों परवार में forest and climate change है, और कई NGOs भी थे, और कई independent conservationists भी थे, इन्होंने सब के मिलके counting कहां की थी, Indian Institute of Science Bangalore की मदद लेके, वहां पे जो है टेक तो वहां से जो census निकलाऊ से ये बताया है कि आपके जो Asian elephant की country में, इंडिया में population है, वो 27,312 है, आपको tiger वाला याद होगा 2967, elephant का 27312, इसकी खासियत ये थे कि first ever synchronized था, ये All India elephant population census, पहले बार क्या हो था, पहले क्या हो था था, अलग-अलग state अपना जो है, अलग-अलग East, Central और North, ये चार रीजन जो है, मिलके synchronized होके पहली बार उन्होंने counting किये first time हुआ था, अगर ऐसे आप count करें कि 17 का population कितना है, 27,312, तो वो जो है 2012 वाले जो population से कम है, आपको देखेंगे, वो 2012 वाला 29,000 से 30,000 के range में था, और अभी 27,000 ही है, लेकिन यहां पे आप करनाटका में मैं आपको बता है, हाइस नंबर है, elephant की कितने है, 6049, उसके बाद Assam में, उसके बाद Keral में है, Preliminary जो data है था, वो site-based direct count method से आथा, जो last में जो final counting की जाएगी, जो determine किया जाएगा, जो tally किया जाएगा, वो dung count method से किया जाएगा, इन 3 months ये बताएगा, साथ में 17 का हला की ये news है, तो यह मैंने आपको बता ही था न, दो टेकनिक है, उनको count करने की, तो पहले site-sync से एक data ले लिया, फिर जो है, डंग वाला जो है, analysis करके निकालेंगे, तो यहाँ पे मैंने आपको ये बताए, कि जो counting चल रही थे हो, तो उसमें एक था, Asian Nature Conservation Foundation, जिसन का ये मानना है कि Asian elephant है, वो keystone species है, जिसके हिसाब से पूरी ecosystem चलती है, और ये rich forest को South Asia और South East Asia में support करता है, इतना ही था, project elephant हो गया, और बाकी फिर से बोल दे रहा, अपनी राश मत हो ये, सारे PT 365 जो है, डूली अप्लोड होंगे, नए वाले भी बनेंगे, पुराने वाले भ करेंगे ethics को और preparation को, तभी तो में अच्छे इंसान कहलाएंगे ना आगे, फिर क्या जवाब देंगे otherwise, हो गई गलती तो कोई बात नहीं, हमसे तो नहीं बड़ी गलती को होई भी नहीं थी, बढ़ ठीक है, मानना चाहिए ना चीजों को, चल, बाई बाई